मडिपूर में एक महिला को बिना कपड़े सरे आम सड़क पर घुमाने की घटना ने पुरिदेश को सन्न करके रख दिया सुप्रीम कोट से लेकर प्रधान मंत्री तक ने घटना पर दुख जताया और कड़ी कारवाई करने का आशवाशन दिया है सुप्रीम कोट ने कहा कि अगर सरकार कुछ नहीं करती तो हम ही इस मामले में एक्षन लेंगे उधर पियम मोदी ने कहा कि दोश्यों को किसी हाल में बख्षा नहीं जाएगा जिसके बाद इसमें मुख्यारोपी कूरियम हीरो दास को ग्रफतार कर लिया गया है जिसके जानकारी प्राष्टे महिला आयो की अध्यक्ष ने दी है जिसने वो पकड़ा हुआ था जो व्यक्ति जिसने उनको पकड़ा हुआ था और एक खात उसका मुँपे था वो में अक्यूस पकड़ा गया है और वो आइडेंटिफाइ कर रहे हैं और टू विडियो जाद आती हम एक तो किसको क्योंकि भीर भाथ जाद आती है तो आइडेंटिफाइ करे में तोडा टाइम द्शेट एमाज तोड़ा टाइम धत रख. यह अपने के दो कि मैशी ने अवट पर्पारी कने लिए विट प्रेस्थ और के अफ दोसी अवट्रेटर और रेख ऑन अ कि पूटिए जुट ज़े सेट विट्र ऑट ने इन विटेंगा प्रतीर और विटित्र दृटी त गार्ट पह्टी इन फिट प्र्युस्ट पुलिस शिकायत के मुताबिक 800 से 1000 लोग हत्यार लेकर बी फैनोम गाउं में घुज गए, तोड़-फोड की और घरों में आग लगा दी, महिला के साथ दरिंदगी करने वाले तमाम लोग महती समुदाय के बताए गई हैं, बताये गया है कि गाउं पर हमले के वक्त गाउं के लोग जंगल और खेतों की तरफ भाग गई, जिसमें दो पूरिश और तीन महिलाएं शामिल थी, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नौंग पॉंग सेकमाई पुलिस ने तीनों को बचाया और पुलिस स्टेशन ले गई, लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि स्टेशन से भीर ने महिलाओं को अगवा कर लिया, एक पुरुष की हत्या कर महिलाओं को कपड़े उतारने पर मजबूर किया, 21 साल की युफ्ति के साथ गैंग रेप किया और उसे बचाने गए, 19 साल की भाई की हत्या कर दी गई, वीडियो में दिख रहे घटना की दोश्यों को पकड़ने के लिए 12 टीमें लगाई गई हैं, जिसमें मुख्यारोपी पकड़ा जा चुका है, NBT Online की रेपोर्ट